सभी के मन में ऐसा सवाल है कि अगर जो कोई भी संपत्ति है वो पिता के नाम पे संपत्ति है और पिता के द्वारा बेचा जाता है, मतलब बेचने वाले संपत्ति को और कोई नहीं है। और ऐसा सवाल बहुत सारा आया है, बहुत सारे भाइयों का ऐसा सवाल है कि अगर वो संपत्ति को पिता ही बेच दे या वो संपत्ति को जो है बड़ा भाई है ना, जो दो बेटे अगर हैं तो उनके जो बड़े भाई हैं, अगर उनके द्वारा वो संपत्ति बेच दिया गया तो क्या वो संपत्ति के रजिस्ट्री को आप कैंसिल करा सकते हैं? अगर आप कैंसिल कराएंगे तो उस कराने का, कैंसिल कराने का प्रक्रिया क्या होगा, कैसे कराएंगे, क्या कानून है उसके लिए, क्या-क्या करना होगा, तो हम आज आपको सब कुछ बताएंगे कि आखिर इसकी रजिस्ट्री कैंसिल हो सकती है या नहीं हो सकती है। तो इसको जरूर समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे ये डिस्कस करने वाले हैं कि अगर संपत्ति पिता के द्वारा बेची गई है तो क्या आप उस रजिस्ट्री को कैंसिल करा सकते हैं या नहीं करा सकते हैं। देखिए, अब जैसे यहाँ पे आप जो भी प्रॉपर्टी देख रहे हैं ये पिता के द्वारा बेचा गया है, ये 10 साल पहले बेचा गया, ये जो है 2 साल पहले बेचा गया है ना, ये मान लेते हैं कि 5 जो है साल पहले बेचा गया। तो जो भी संपत्ति पिता के द्वारा बेचा गया वो सारा संपत्ति जो बेचा गया वो पैतृक संपत्ति है, है ना, पैतृक संपत्ति है। और हम आपको बता दें कि पैतृक संपत्ति को पिता के द्वारा ऐसा नहीं है कि बेचा नहीं जा सकता, बिल्कुल बेचा जा सकता है, लेकिन उसमें पिता के कुछ जैसे कारण हो, मान लेते हैं कुछ बच्चे की पढ़ाई के लिए हो या किसी का ऐसी परिस्थिति है घर में, किसी का तबीयत ठीक नहीं है, स्वास्थ्य है, उनके हेल्थ के लिए जो है सुधार के लिए उस प्रॉपर्टी को बेचा गया, या उनकी जो है बेटी की शादी के लिए वो प्रॉपर्टी को बेचा गया, तो बिल्कुल ठीक है, उस चीज को वहां पे दर्शाया गया तो बेचा जा सकता है उस संपत्ति को। लेकिन क्या सारी संपत्ति को बेचा जा सकता है? तो बिल्कुल नहीं। पैतृक संपत्ति में पिता एक हिस्सेदार हैं और पिता अपने हिस्से से अधिक संपत्ति को नहीं बेच सकते हैं। अब आपके मन में सवाल आएगा कि पिता अगर अपने हिस्से से अधिक संपत्ति या पिता सारी संपत्ति बेच दिए तो क्या हम उस रजिस्ट्री को कैंसिल करा सकते हैं? तो मेरा जवाब होगा बिल्कुल करा सकते हैं, लेकिन आपको समझना होगा उसको पहले होगा उसको पहले।
बहुत सारे साथियों का ऐसा सवाल है कि मेरे पिता के द्वारा 30 साल पहले संपत्ति को बेचा गया होगा। अब बताएं कि अगर ऐसा प्रावधान दे दिया जाए कि आप 30 साल पहले का भी रजिस्ट्री को कैंसिल करा लें तो कितना विवाद उत्पन्न होगा कि 30 साल में जो है आपके पिता के द्वारा जिस जिनको बेचा गया, फिर वो व्यक्ति जो है किसी दूसरे को बेच दिया, फिर वो व्यक्ति जो है कि, तो इसमें कितने लोग इन्वॉल्व होंगे। देखिए, आपको अगर आपत्ति है पिता की संपत्ति को बेचने से तो आप उस जो है यानी जो रजिस्ट्री हुआ है जिस समय हुआ उसके कुछ दिन कुछ मंथ के बाद अगर आप उस पर एक्शन लेते हैं तो ज़्यादा सही रहेगा। ज़्यादा प्रयास मैक्सिमम आप तीन साल से तो अधिक समय के बाद आपको जाना ही नहीं है। तो इसीलिए आप अगर इस पे एक्शन हैं तो तीन साल के अंदर लीजिए या जितना जल्दी हो सके उस पे एक्शन ले सकते हैं। तब क्या होगा कि उसमें जो है पिता के द्वारा जो बेची गई संपत्ति है उसकी रजिस्ट्री को कैंसिल कराया जा सकता है। मतलब पिता जो है इस पूरे प्लॉट को नहीं बेच सकते हैं। इसमें अगर आ, उनके दो बेटे हैं तो यानी वन थर्ड ही सिर्फ वो बेचने के अधिकार रखेंगे और बिना बंटवारा किए वो भी वो संपत्ति को नहीं बेच सकते हैं। तो पिता अपना वन थर्ड हिस्सा जो है वो बेचने के लिए स्वतंत्र है, अन्यथा उससे अधिक अगर वो संपत्ति बेचते हैं और अगर जो बेटे हैं बेटे के द्वारा उस पर किसी प्रकार का आपत्ति होता है पैतृक संपत्ति में तो वो रजिस्ट्री कैंसिल कराया जा सकता है। अब हम यहाँ पे जो है आपको बताने जा रहे हैं कि रजिस्ट्री आप जो कैंसिल कराएंगे उसके लिए क्या करना होगा, क्या नियम है, कैसे कराएंगे, किस प्रक्रिया को फॉलो करना होगा, क्या कानून है, है ना। यह है जो है जो हमारा कानून है वो है रिलीफ एक्ट और इसका जो धारा है वो इकतीस है, इसका जो धारा है वो बत्तीस है कि अगर कोई भी संपत्ति जो है ना अपने हिस्से से ज्यादा बेच दिया है ना तो बत्तीस में ये कहता है कि आप पार्ट बाय पार्ट भी कैंसिल करा सकते हैं। अब ये ज्यादातर किस पे लागू होगा, या प्रॉपर्टी बेचने का, पैतृक संपत्ति बेचने का बिना बंटवारा का अधिकार नहीं है तो पूरा डीड को आप कैंसिल कराने के लिए केस फाइल कर सकते हैं कि जब तक एक तरह से जब हिस्सा लगा नहीं, उस पर आपत्ति है, बेटा जो है उस पर हिस्सा मांग रहा है, उस प्रॉपर्टी पे पिता के द्वारा बेचा गया, अब पिता के द्वारा जो बेचा गया संपत्ति बेचने का कुछ कारण ही नहीं है, मतलब ऐसी किसी प्रकार की कोई इमरजेंसी नहीं है, इमरजेंसी नहीं है जिससे कि पिता वो संपत्ति को बेच रहे हैं, तो यहां पे आप ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं।
रही बात पिता की, अगर सेल्फ एक्वायर प्रॉपर्टी है तो उस केस में वो उनकी अर्जित संपत्ति है, वहां पर बेटा, बेटी, पत्नी, माता, पिता किसी का भी अधिकार नहीं होता। देखिए, जो आप अपना स्वयं अपनी कमाई से कुछ भी खरीदते हैं, प्रॉपर्टी हो जो भी खरीदते हैं, उस पे आपका पूरा पूरा अधिकार होगा। उसको अगर आप अपने नाम से खरीदते हैं तो आपका पूरा पूरा राइट बनता है, उसको जो है किसी को लेने का अधिकार नहीं। ठीक है, तो यानी यहाँ पिता जो है उदय प्रकाश सिंह और बेटा जो है संजीव प्रकाश सिंह और राजेश सिंह हैं। तो अगर पिता के द्वारा संपत्ति बेचा गया है तो तीन साल के अंदर मान लेते हैं किसी एक बेटे को भी आपत्ति है, ठीक है, दूसरा बेटा उसके लिए तैयार नहीं है, लेकिन किसी एक बेटे को भी उस बात से आपत्ति है, आपत्ति है तो वो जो है यानी सिविल न्यायालय में जा, जाकर जो है केस फाइल करेंगे। ठीक है, और यहाँ पे जब जब आप उसके लिए वकील करेंगे तो आपको सारा कानून समझ में आ जाएगा। लेकिन ऐसा प्रावधान जो है वो स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट में है कि अगर कोई भी डीड है तो अगर वो एक तरह से बेचने वालों को वहाँ पे अधिकार नहीं है तो आप उसको कैंसिल करा सकते हैं। और बत्तीस वहाँ पे कहता है कि अगर आप जो है जो हिस्से से ज़्यादा प्रॉपर्टी पिता नहीं बेच के या वो संपत्ति जो बेचा वो बड़ा भाई बेच दिया, ठीक है, संजीव प्रकाश सिंह के द्वारा जो है ये प्लॉट को बेच दिया गया, तो उस केस में क्या होगा? यहाँ पे जो बड़ा भाई के द्वारा क्या किया गया कि छोटा भाई का भी हिस्सा बेच दिया गया, पूरा प्लॉट बेच दिया गया। देखिए यहाँ पे तो यहाँ पे तो दो भाई का हिस्सा था, बड़ा भाई कैसे बेच सकता हो संपत्ति को? लेकिन फिर भी आप जितना कम समय में इस बात के लिए एक्शन ले तो ज्यादा सही है, नहीं तो फिर अगर लंबे समय में लेंगे तो पहले आपको तो ये साबित करना होगा कि उन्होंने फ्रॉड किया, धोखा किया, आपको बताया नहीं, आपको जानकारी नहीं थी, बहुत तरह की बातें हैं। किसी जो है केस को फाइल करने का वो डिपेंड करता है कि यहाँ पे इस तरह से ये केस फाइल होगा कि नहीं होगा। अगर नहीं होगा तो फिर उसमें दूसरा जो है तरीका लगाया जाता है। लेकिन अगर हिस्से से अधिक प्रॉपर्टी को बेच दिया गया है तो आप संपत्ति को पार्ट बाय पार्ट भी कैंसिल करा सकते हैं। मतलब इसमें आप चाहें तो, तो फिफ्टी परसेंट के जो है इसकी रजिस्ट्री को कैंसिल करा सकते हैं। अगर ये फिफ्टी परसेंट पूरा बेच दिया गया तो पचास परसेंट जो है आप उस रजिस्ट्री को कैंसिल करा सकते हैं, ऐसा भी नियम है। और ये धारा बत्तीस जो है यही कहता है। मान लेते हैं दो भाई में विरासत की संपत्ति है, पैतृक संपत्ति है, दोनों भाइयों का आधा आधा हिस्सा होना चाहिए, लेकिन एक ही भाई पूरी संपत्ति को बेच देता है, और ऐसा बहुत सारा मामला हुआ। तो ये तो डीड गलत है ना। आप जो है उस संपत्ति, जब वो दो भाई उसमें हिस्सेदार है तो पूरी संपत्ति आप कैसे बेच सकते हैं? हाँ, उसमें अगर दूसरे भाई उस बात को सपोर्ट कर रहे हैं, इसीलिए ना जब दो भाई का नाम होता है तो एक भाई को सपोर्ट में वहां पे भी एक तरह से सपोर्ट गवाह के तौर पे वो मौजूद हैं वहां पे।
और उनका भी डीड पे सिग्नेचर होता है, तो ये स्पष्ट होता है कि ये जो बेचा गया संपत्ति यानी ये बड़े भाई के हिस्सा में ही था और ये संपत्ति इस था और ये संपत्ति इस बात के लिए छोटे भाई के द्वारा पूरा पूरा सपोर्ट भी किया गया, तो कैंसिल नहीं होगा। तो इस तरीके से हाँ, मन में सवाल एक भी ये भी आता होगा कि तो खरीदने वाला का क्या होगा, तो खरीदने वाले के लिए भी प्रावधान है और खरीदने वाला पैसा भी वापस प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन कैसे, हम आगे उसको एक बार डिटेल से बताएंगे कि आखिर कोई भी संपत्ति अगर आपने गलत खरीद ली है या आपका आपने खरीदा लेकिन वो डीड कैंसिल हो गया, तो क्या आप पैसा कैसे आप हासिल कर सकते हैं जो पैसा आपने पहले जिस ज़मीन को खरीदने में दिया है, उसका भी पूरा तरीका बताएंगे। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।